हेलो फ्रेंड स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से नवस्त अंगलिस के न्यूज सेसन में जहांपे हम अलग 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 परकार के ग्रेमर टिप सीखते हैं आज भी हम सीखेंगे और आज हम जानेंगे आपके वीजिबल के बारे में तो चलिए स्टार्ट करते हैं without wasting time but before we start एक छोटी सी जानकारी सुन लीजिए अगर आप लोग फर्राटेदार अंग्रेजी बोलना चाहते हो बट हिचके चाहते हो confidence की कमी है बोलनी पाते इसको दूर करने के लिए सबसे पहले आप डाउनलोड कीजिए नमस्ते इंगलिस है प coming back to the news part,news क्या है एक बार देख लिजिए with several complaints from visitors as well as locals of traffic policemen in Goa ना पोलिस won't stop your vehicle unless visible traffic violation तो अब जब तक आप कोई violation नहीं करोगे गोआ में तो कम से कम traffic police वाले आपको रोकने नहीं आरे वो कोई document check नहीं करेंगे जब तक वो आपको कोई rule तोड़ता हुआ नहीं पाएंगे क्य क्योंकि वह unnecessary किसी को भी रोक के जो है checking वगएरा करते हैं तो locals को problem भी होती है कई बार ठीक है तो यह news है चलिए हमारा मेन मकसेद दोस्तों visible की बारे में जाना देखें visible का यूज जो है एक adjective के तोर पे किया जाता है ठीक है एक अड्सेक्टिव के तॉर और visible का मतलब होता है जो दिखे जो दिख जाए ठीक है जिससे आप देख सको ठीक है जिसे देखा जा सके जो देख जाए इस sense में use होता है for example एक example की थुरू से समझाता हूँ मैं आपको इस चीज को जैसे आप लिखना चाहते हो कि मुझे मुझे rainbow पता है आपको rainbow जो बारिस के टाइम पर जो है बनती है जिसे आप इंदर धनुस कहते हो चलो मैं इंदर धनुसी लिख देता हूँ मुझे इंदर धनुस दिखा था आप कहोगे कि सर इसका exact translation क्या होगा था exact कुछ और भी हो सकता है definitely बट इसका एक जो possible translation वो यह भी हो सकता है कि rainbow was visible to me मुझे इंदर धनुस दिखा था तो इसको आप कह सकते हो कि rainbow was visible to me मुझे इंदर धनुस दिखा था तो I had seen the rainbow यह भी हो सकता है कह सकते हो एक तरीके से कि rainbow was visible to me rainbow was visible to me where were you तुम कहा थे मुझे तो दिखा था तो इस sense में use किया जा सकता है मैंने आप context दिया कि कभी इस sentence आप बोल सकते हो तो दोस्तों एक use भी जाना अपने visible का एक नए context में तो आज का यह topic था visible जो मेंको आपको सिखाना था with context ताकि आप use कर पाओ अपने daily life में ठीक है I hope कि आप कोई छोटा सा point समझाया होगा अगर समझाया है तो वीडियो को like कीजिगा share कीजिगा subscribe कीजिगा channel को मैं मिलता हूँ आपसे next वीडियो में अभी के लिए बस इतना ही बट हाँ जाते जाते फिर कहूंगा do not forget to join our unlimited account have a great day head keep smiling दोस्तों thank you